हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माई यूट्यूब चैनल, आज मैं आपको बनाना सिखाऊंगी हेल्दी एंट टेस्टी सेंडविच चलिए शुरू करते हैं, यहाँ पर मैंने लिया है कुछ स्लाइसिस ब्रेड के, यह जम्बो ब्रेड है जो की स्पेशल सेंडविच के लिए आता है, यहाँ पर मैंने लिया है नमक, यह है काली मिर्च पाउडर, यह है ओरिगयानो और यह है चिली फ्लेक्स, ओरिगयानो और आप इसका यूज कर भी सकते हो और नहीं भी यह है ग्रेट किया हुआ कुकुंबर यानि खीरा यह ग्रेट की हुई गाजर यह ग्रेट की हुई कैबिच पत्रगोबी यह है म्यॉनिज और यहां पर मैंने लिए हैं अमूल के स्लाइस आप किसी और कंपनी का स्लाइस भी कट कर रही हुँ यह देखिए मैंने इसके कॉर्नर्स कट कर दिये हैं अब एंगर शेप में काट लेंगे यह देखिए ऐसे ही हम अपने सारे ब्रेट्स को काट लेंगे तो अब हम सबसे पहले अपनी वैज्जिस को मिक्स करेंगे एक बाउल में ग्रेट किया हुआ कुकूमबर कैरेट और कैबिज इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे इनको मिक्स करने के बाद हम इसमें दो चम्मच मियोनीच के डालेंगे फिर इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा नमक अपने टेस्ट अनुसार हम नमक इसमें डालेंगे फिर मैं इसमें डाल रही हूँ थोड़ी सी काली मिर्च, थोड़ा सा ओरिगेनो और थोड़ी सी चिली फ्लेक्स अब हम इसे अच्छे से mix कर लेंगे ये देखं़े ये अच्छे से mix हो गया है अब हम एक slice bread कर लेंगे और जो ये material हमने mix किया है हम इसके उपर लगाएंगे इस material को हम अच्छे से isch bread के उपर फैला लेंगे अच्छी तरह से कॉर्णर्स तक लगा लेंगे यह देखिए अब यह मैंने चीज स्लाइस लिया है इसको निकाल लेंगे यह जो चीज स्लाइस है इसे ले लेंगे हम यह देखिए इसे हम ट्रियंगल शेप में काट लेंगे और इसे हम अपने ब्रेट के उपर रख देंगे अब अपने डूसरा ब्रेट लेंगे और इसके उपर ऐसे इसको प्ल्टा रख देंगे यह हमारा ब्रेट सेंड्विच तयार है यह दिखिए मैं बिच में से काट रही हम इसको यह देखिए यहां पर मैं आपको एक और method से बता रही हूं sandwich बनाना, यहां पर मैंने लिए हैं दो slices bread के, onions है मेरे पास, carrot है, cucumber है और है, tomato के कुछ slices है, और यहां पर फिर से मैंने mayonnaise ली है और थोड़ी सी ली है मैंने हरी chutney, तो चलिए शुरू करते हैं, तो चलिए सबसे पहले हम अब मेरे पास यह थोड़ी सी हरी चट्मी है धनी और कोदिना की हम इसे भी लगा रहे हैं इसे एक बड़ा अच्छा flavor आता है sandwich में, अब मैं इसके उपर रख रहे हूं अपना एक slice प्याज का, यहां पर है गाजर, यह खीरा है मेरे पास, और यह है tomato के कुछ slices, अब मैं इसके उपर रखूंगी अपना एक cheese slice, यह मैं इसके उपर cheese slice रख रहे हूं, अब मैं इसके उपर डालूंगी थोड़ा सा नमक, थोड़ी सी काली मिच्ची, थोड़ा सा chili flakes, और थोड़ा सा oregano, चिल्ली flakes और oregano इसमें भी optional है, आप चाहिए यूज करो, चाहिए ना करो, अब मैं इस पर डालूंगी थोड़ी सी tomato ketchup, अब जो यह दूसरा bread है, मैं इसके उपर ऐसे उल्टा रख दूंगे इसको, यह देखिए, अब हम इसे सेंटर से कट कर लेंगे, ट्राइंगल शेप में, इनको मैंने बीच में से काट लिया है, चलिए, अब इनको सर्फ करते हैं, यह देखिए, हमारे tasty and healthy sandwich तैयार है, comment box में जरूर बताना कि आपको यह वीडियो कैसी लगी, thanks for watching my video,